के बाद चली पछुआ हवाओं ने बुधवार को गलन का ऐसा एहसास कराया कि जब लोग घरों से बाहर निकले तो कपकपा गए। गलन की तेवर और सर्द हवाओं की वजह से न्यूनतम पारा भी काफी गिरा हुआ नजर आया। सुबह 11 बजे के बाद सूर्यदेव ने जब दर्शन दिए तो सर्दी से कुछ राहत नसीब हुई, लेकिन सूर्यदेव की चमक पर बर्फीली हवाएं भारी पड़ते हुए नजर आई। इसकी वजह से लोग गर्म कपड़ों में लदे हुए दिखाई दिए। पार्कों में आने वाले मॉर्निंग वॉकर्स की संख्या भी गिनी चुनी ही नजर आई। सीएसए के मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर एस एन सुनील पांडे ने बताया है कि एंटीसाइक्लोन की वजह से लगातार नम हवाएं अपना असर दिखा रही हैं। उन्होंने कहा कि हाई क्लाउड की वजह से कोहरा बना रह सकता है। उन्होंने बताया कि बारिश की अब बहुत कम संभावनाएं हैं, लेकिन उत्तर पश्चिमी हवाएं तेजी से अपना असर दिखाएंगे, जिससे सर्दी के तेवर भी सख्त होंगे। हालांकि दिन में धूप निकलने से कुछ राहत मिलेगी।
चंद्रशेखर आजाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के मौसम विज्ञान विभाग से मैं कृषि मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर एस एन सुनील पांडे। मौसम विज्ञान विभाग का पूर्वानुमान है कि अभी क्योंकि थोड़ा मॉइस्चर फीड एक एंटी साइक्लोन की वजह से लगातार Uttar Pradesh और उत्तर भारत पर थ्रो हो रहा है, उसकी वजह से भी हाई क्लाउड भी हो सकते हैं और कोहरा भी बना रह सकता है। लेकिन उत्तर पश्चिमी सर्द हवाएं अब पूरे कानपुर मंडल सहित गंगा के मैदानी भागों में और पूरे उत्तर भारत में अपना रूप दिखाएंगी। उनसे धूप तो निकलेगी, लेकिन फिर भी सर्दी और सिहरन लगातार बनी रहेगी और गंगा के मैदानी भागों में मिनिमम तापमान भी गिरेगी।